हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing great और आशा करता हूं कि आप सभी का हेल्थ काफी अच्छा होगा एंड आप लोग कंटिन्यू प्रिपरेशन कर रहे होंगे अपने एग्जाम को टारगेट करते हुए। So all dear student, welcome back once again to our YouTube channel. And dear student, अगर आप Railway Vacancy का वेट कर रहे हो, Railway Vacancy कब तक आएगा उसके रिगार्डिंग मैं आप लोग को ए टू जेड इंफॉर्मेशन देने वाला हूं कि लास्ट सिक्स मंथ में या वन ईयर में कौन कौन सा अपडेट आपको रेलवे मिनिस्ट्री की तरफ से मिला है। और मैं आपको पहले ये बता देता हूं कि देखो, आप वीडियो को पूरा देखना, थोड़ा वीडियो को देख के जज मत करना कि क्या कंटेंट मिल रहा है क्या नहीं कंटेंट मिल रहा है। मैं यहाँ पे जो भी अपडेट आप लोग को दूंगा वो रेलवे मिनिस्ट्री की तरफ से आया या फिर राज्यसभा की तरफ से आया है रेलवे रिक्रूटमेंट को लेकर। अगर मैं आपको पहले झलक दिखा देता हूं, जितने भी आप लोग को यहाँ पे मिलेगा लेटर वो देख सकते हो, भारत सरकार, रेल मंत्रालय, राज्यसभा में क्वेश्चन पूछा गया है, 298 का उत्तर दिया गया है। इसमें क्वेश्चन क्या था इसके बारे में पूरा डिस्कस करेंगे। फिर इसके बाद फिर से एक अपडेट आया है जो देख सकते हो 302 प्रश्न है, ये भी आपका 3/2/2023 का क्वेश्चन है। इसके बाद अगर डिस्कस करेंगे तो फिर से क्वेश्चन पूछा गया है और ये क्वेश्चन कब का है देख सकते हो 311 का उत्तर है। ये अलग-अलग आंसर दिया गया है, सभी वैकेंसी कितना खाली है, किस किस पोस्ट पे कितना आएगा, कब तक होगा, इन सब के बारे में डिस्कस करा गया है। तो ये देखेंगे। इसके बाद अगर मैं बात कर लेता हूं तो देख सकते हो फिर से आ गया है 4/8/2023 को, ये बिल्कुल लेटेस्ट है। इसके अकॉर्डिंग कितना पोस्ट खाली है, कहां पे कितना खाली है, इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा इलेक्शन से रिलेटेड कुछ न्यूज आ रहा है, कब तक आएगा वैकेंसी, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। Then ये देख सकते हो 11/12/2023 को आया है ये अपडेट, ये भी आप देख सकते हो government of India, ministry of railway, railway board की तरफ से आया है। फिर अगर मैं बात करूंगा तो देख सकते हो न्यू दिल्ली से आया है, ये भी अपडेट आप लोग का है। तो यहाँ पे जितने भी मैं आपको अपडेट बताने वाला हूं वो टोटल का टोटल रहने वाला क्या है, ऑफिशियल है, है ना, रेलवे मिनिस्ट्री की तरफ से या राज्यसभा की तरफ से रेलवे रिक्रूटमेंट कर जो भी क्वेश्चन पूछा गया उसका आंसर क्या दिया गया उसके बारे में। यानी सिंपल सा मतलब अगर मैं एक वर्ड में कहना चाहूं तो आखिर चल क्या रहा है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। देखो, कोई भी वैकेंसी कब आता है और कब नहीं आता है ये पूरी तरह से डिपेंड करता है कि मंत्रालय में क्या चल रहा है। देखो, पेपर कटिंग में यहाँ पे नहीं बताने वाला हूं, एक भी पेपर कटिंग को नहीं लिया हूं, ना ही कोई ट्विटर में कोई कुछ बोल दिया मिनिस्टर, उसके बारे में कुछ भी यहाँ पे अपडेट नहीं देंगे। मैं जो भी अपडेट दूंगा वो डायरेक्ट मिनिस्ट्री की तरफ से आया उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और आज के वीडियो देखने के बाद आपको पक्का पता चल जाएगा कि वैकेंसी अगर आएगा तो कब तक आ सकता। क्यों मैं यहाँ पे थंबनेल में लिखा हूं कि जनवरी फरवरी में मिल सकता खुशखबरी। आप पूरा वीडियो देखेगा, खुद आप जज कर लीजिएगा कि वैकेंसी कब तक आएगा नहीं आएगा, कितना पोस्ट में आएगा, इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और ए टू जेड देखते हैं कि आखिर चल क्या रहा है रेलवे मिनिस्ट्री में नया रिक्रूटमेंट को लेकर। और मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ आरआरबी अपडेट सभी को लेकर, चाहे ग्रुप डी का बात करता हूँ या NTPC का बात करता हूँ या एलपी टेक्नीशियन का बात करता हूँ या RRB JE and senior section engineer का बात करता हूँ। देखो, अगर मैं पहले आपको एक लाइन में बता देना चाहता हूं कि अभी तक क्या क्या हुआ है। अगर मैं बात करता हूं कि जो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का ऑफिशियल रिप्लाई आया है उसके अकॉर्डिंग अगर सबसे पहले बात करते हैं किसके बारे में, एएलपी एंड टेक्नीशियन के बारे में। तो एएलपी टेक्नीशियन का अपडेट क्या है, आपको पता है कि कुछ दिन पहले ही जो मैं आपको अपडेट दिखाऊंगा, रेलवे नोटिस जो आया है वो मैं आपको दिखाऊंगा रेलवे मंत्रालय मंत्रालय की तरफ से, दैट इसका एजुकेशन क्वालिफिकेशन को चेंज करा गया है और चेंज करके अलग अलग क्वालिफिकेशन दिया गया। पहले क्या था कि अगर आप टेंथ आईटीआई किए हो तो अप्लाई कर सकते हो, अब क्या है कि टेंथ आईटीआई के हो, किस स्ट्रीम से किए हो, किस ब्रांच से किए हो, वही वाला आप पोस्ट को अप्लाई कर सकते हो। और इसका अगर इंटरनली खबर कहा जाए तो इसका जो आपका प्रक्रिया है वो स्टार्ट हो चुका है रेलवे मंत्रालय में वैकेंसी को लेकर। तो ये हो गया आपका एलपी टेक्नीशियन। अगर मैं बात करता हूं किसका, ग्रुप डी का, तो ग्रुप डी में मैंने आपको बताया था एक करेक्शन स्लिप आया था जो कि था 288 को लेकर। उस करेक्शन स्लिप में वो अपडेट वगैरह जारी करा जाया है, न्यू वैकेंसी को लेकर वो काम कर रहा है, यानी रेलवे ग्रुप डी का भी प्रोसेस जो वो स्टार्ट हो गया है। अच्छा, इसके बाद करते हैं NTPC. तो NTPC में भी आप लोगों को पता होना चाहिए, NTPC में भी इंटरनल खबर आ रहा है अलग अलग पोस्ट को लेकर, और ये भी इलेक्शन से पहले आप लोग को देखने को मिल सकता है वैकेंसी। अब अगर बात करते हैं आरपीएफ कांस्टेबल का, तो आरपीएफ एंड कांस्टेबल का अगर बात करा जाए तो इसमें भी आप लोगों को पता है एक शॉर्ट नोटिस निकला था, और शॉर्ट नोटिस के साथ आरपीएफ एक कमेटी का गठन की है, और उस कमेटी के गठन के अकॉर्डिंग जो रेलवे में जो भी आरपीएफ का जो एग्जाम होगा वो लेगी कौन, आरआरबी लेगी। लेकिन जो भी अलग प्रक्रिया है, दूसरा प्रक्रिया है, वो बोला गया है नोटिस के द्वारा कि आरपीएफ जो है वो खुद लेगी। जैसे पीटी वगैरह कराना और प्रक्रिया जो है वो आरपीएफ कराएगी, आरपीएफ का कमेटी कराएगी, और एग्जाम जो लेगी वो आरआरबी लेगी। तो कुल मिला के ये चीज है। और जेई के बारे में अभी हम लोग और बताने वाले हैं, सीनियर सेक्शन इंजीनियर के बारे में। तो कुल मिला के सभी तरह से न्यूज आ रहा है, और ये कुल मिला के मैं आपको बताने वाला हूँ वीडियो के लास्ट में कि क्या कंक्लूजन निकलता है और क्यों आप लोग को जनवरी फरवरी में मिल सकता है। तो वीडियो को कभी भी जज मत करना, एक दो मिनट में वीडियो को पूरा देखो। और आप अगर मेरा देखिएगा कंटेंट, जो भी मैं कंटेंट बनाता हूँ बहुत ही ऑथेंटिक बनाता हूँ, बहुत ही इंफॉर्मेटिव बनाता हूँ, बहुत ही ऑफिशियल अपडेट के साथ बताता हूँ। जो न्यूज आता है रेलवे की तरफ से वो मैं आपके पास रखता हूँ। बाकी अगर आगे चलकर जो होता है वो अपडेट में फिर आपको देते रहूंगा। मेरा काम है जो भी अपडेट आ रहा है वो आप तक आके पहुंचाना। फिर आगे क्या होगा आप भी जज कर सकते हो, मैं भी देखता हूं, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि मुझे सब कुछ पता, राइट। जो इन्फॉर्मेशन आ रहा है वो मैं आपके सामने रख देता हूं। तो देखो, अच्छा हाँ, आपका अगर इसको pdf चाहिए, आज मैं जो भी आप लोग को बताऊंगा आज इस वीडियो में, इसका अगर आपको pdf पूरा पढ़ना है, क्योंकि टोटल ऑफिशियल अपडेट है, और अगर इसको pdf बहुत बड़ा है, बहुत सारा pdf है, आपको सब कुछ जानना है एक ही वीडियो में, तो इस पूरा pdf को मैं अपलोड कर दूंगा Telegram ग्रुप में। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको Telegram ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाना, इस वीडियो का मैं जो भी अपडेट है वो डाल दूंगा, आराम से पढ़ लेना आराम से। मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बताने वाला हूँ, जिसके लिए अच्छा, उसके अलावा study education, study UT education को आपको डाउनलोड करके कई सारा आप लोग को कंटेंट मिल जाएगा रेलवे का, जेई वगैरह का और अलग अलग रेलवे एग्जाम का। चलिए फिर बढ़ते हैं। और हाँ, Rrb JE से रिलेटेड अगर आपको ऑल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो ये वीडियो में बनाया हूँ, इसमें बहुत अच्छे तरीके से शुरू से लेकर लास्ट तक बता दिया A to Z RRB JE से रिलेटेड। आपको अगर देखना तो वीडियो में जाके चेकआउट कर सकते हो, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा या फिर आपको वीडियोज में मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वन बाय वन करके।
वन बाय वन करके स्टार्ट करते हो, देखते हैं कि क्या क्या चल रहा है। देखो सबसे पहले अगर बात करा जाए जो आपका वैकेंसी को लेकर, एक नहीं होता है कि थोड़ा सा गर्मा गर्मी है ना, थोड़ा सीरियस हुआ था। वो कब बात आया था, ये हुआ था राज्यसभा में तीन दो दो हज़ार तेईस का बात है, है ना, ये आप समझ सकते हो फरवरी का बात है, तीन फरवरी का बात है, 2023 का बात है। अभी मैं लास्ट तक आऊंगा, आप टेंशन ना लो। ये बात है, ये प्रश्न है आपका क्या 298 का, किसके द्वारा पूछा गया था, श्री प्रमोद तिवारी, है ना। ये पूछा गया था रेलवे में कर्मचारी की कमी को लेकर। इसमें क्वेश्चन क्या क्या पूछा गया था, आप ध्यान देना। क्या रेल मंत्री यह बताने की कृपया करेंगे कि ए नंबर में कहा गया था, क नंबर में, क्या यह सच है कि 1 दिसंबर 2022 की स्थिति को अनुसार अनुसार रेलवे जो कि देश भर में 18 जोन में फैला है, अराज्य पत्रिका पदों में 3.12 यानी कि लगभग लगभग देख सकते हो 3 लाख रिक्तियों के साथ कर्मचारी की भारी कमी से जूझ रहा है। पहला क्वेश्चन। सेकंड था, अगर हाँ जूझ रहा है तो उसका ब्यौरा दे, ब्यौरा दे। गौ नंबर में कहा गया यदि नहीं तो पूरे देश में जो भी रिक्त पद है, चाहे वो बात करेंगे जोन वाइज बात करेंगे, गजेटेड या नॉन गजेटेड, उसके बारे में बताइए। घ नंबर में कहा गया है क्या यह भी सच है कि पदों को भरने की असमर्थता के कारण जो कर्मचारी है उसको लगातार 16 घंटा तक ओवरटाइम करना पड़ रहा है, अगर हाँ तो इसके लेकर ब्यौरा दे। इसी का सेम चीज इंग्लिश में लिख दिया गया है, है ना। मैं आपको इंग्लिश हिंदी दोनों चीज जो भी कैंडिडेट्स हैं यहाँ पर वही लिख दिया, whatever is the fact that the Indian Railway is reeling under the cruising staff shortage with 3.1 lakh lakh non gazetted post lying vacant across the country spread across 18 zone as December 1 2022, if so the detail therefore, और पूछ कहा गया if not the number of non gazetted post lying vacant across the country zone wise, ये कहा गया था पूरा। और फिर यहाँ पे आगे कहा गया कि अगर 16-16 घंटा कोई काम कर रहा है तो उसके बारे में डिटेल बताओ। अब इसका आंसर क्या बताया जा रहा है और किनके द्वारा दिया गया, श्री अश्विनी वैष्णव के द्वारा दिया गया था, राइट, जो कि कौन है, रेल संचार इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना आपका मंत्री है, प्रौद्योगिकी मंत्री है, राइट। अच्छा, इनके द्वारा पूरा ब्यौरा दिया गया है। ये सबसे पहले कहा गया zone wise non gazetted vacancy. आपको पता है कि अगर मैं बात करता हूं चाहे ग्रुप डी का, NTPC का, RRb JE का या सीनियर सेक्शन इंजीनियर का, ये सारे का सारे नॉन गजेटेड पोस्ट होते हैं, राइट, ग्रुप सी में आते हैं और ग्रुप डी में आते हैं। तो इसमें अगर आप देखोगे वैकेंसी को लेकर, ये बात करा जा रहा है एक बारह, यानी बोला गया था क्वेश्चन में क्या कि आपका 1 दिसंबर 2022 से पहले का स्थिति बताया जा रहा है कि तब तक, तो तब तक बताया गया टोटल अगर देखोगे तो लगभग आप देखोगे 3 लाख के आसपास, दो लाख अंठानवे हजार के आसपास पोस्ट यहाँ पे खाली था, ठीक है। फिर यहाँ पे कहा गया कि कुछ यहाँ पे रिक्तियों में जो बताया गया इसमें कुछ भर्तियां चल रहा है, जो 1.5 लाख के आसपास हुआ था ना 2019 में, वो चल रहा है, यानी इसमें और घटेगा, जो आगे चलकर और घटेगा। अभी आप मैं आपको एक और एक चीज बताऊंगा, जैसे एवरीडे न्यू वाले एक यूट्यूब चैनल है, वो बताते हैं कि साढ़े तीन लाख, साढ़े तीन लाख पोस्ट खाली है। एक्चुअली वो नहीं है डियर, वो बताया जा रहा 2019 के वैकेंसी को लेकर, उसको घटाओगे तो साढ़े तीन लाख नहीं है, वो आपको मिलेगा कुछ ढाई लाख के आसपास अभी पोस्ट खाली है, ठीक है। तो करेक्ट इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, लेकिन अपडेट प्रॉपर नहीं मिलता है, इसके वजह से बच्चे जो हैं वो गलत इन्फॉर्मेशन पा लेते हैं। तो ये बताया जा रहा है कि भाई जितने भी आपका है सतत तरीके से फिलअप वगैरह किया जा रहा है, तो इसको लेकर कहा गया। फिर कहा गया जी नहीं, यानी कि जो है अगर घ नंबर देखा जाए, घ में क्या पूछा गया था, घ में पूछा गया था कि क्या सोलह सोलह घंटा ओवर टाइम किया जा रहा है, बोला इनके द्वारा बोला गया नहीं, लेकिन एक्चुअल में काम करना पड़ रहा है, ये आपको भी पता है, इसी के चलते एक्सीडेंट भी हुआ था, है ना, बहुत ही खतरनाक है, सबको पता है। चलिए ये हो गया पहला अपडेट। फिर आ गया बढ़ते हैं, ये आ गया था तीन दो दो हजार तेईस को दूसरा क्वेश्चन है, इसमें मल्लिकार्जुन खड़गे द्वारा क्वेश्चन पूछा गया था, वो फिर से पूछे थे रेलवे मंत्री से कि ये बताने के कृपया करेंगे क्या, पहला नंबर में कि भारतीय रेल में वर्तमान में रिक्त और स्वीकृति राजपत्र यानी कितना सेंशन करा गया पोस्ट को और कितना पोस्ट में गेजेटेड और नॉन गेजेटेड में संख्या खाली है रेलवे, रेलवे में, उसके बारे में पूछा गया है। इसके वाला पूछा गया है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि सर प्राइवेटाइजेशन हो रहा है क्या, उसका क्वेश्चन ये है कि क्या विगत पांच वर्ष में भारतीय रेलवे द्वारा नियुक्ति किए गए संविदा कर्म, कर्मियों जो है उसको वर्षवार की संख्या में ब्यौरा किया गया है, यानी कि लास्ट फाइव ईयर, अगर आप इंग्लिश देखो ज़्यादा बेटर समझ आएगा। नंबर ऑफ गेजेटेड और non gazetted post currently vacant and sanction in the Indian railway zone wise. B number कहा गया the detail of the number of contract worker hire by the Indian railway in the last five year, जो भी लास्ट फाइव में कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे हायर किया गया है काम करने के लिए, क्योंकि कहीं ना कहीं पोस्ट को खत्म कर रहा है, है ना, तो इसके बारे में डिस्कस कहा गया। फिर कहा गया है क्या विगत कुछ वर्षों में भारतीय रेलवे में संविदा कर्मियों की वृद्धि हुई है, यानी कि क्या मेरा कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जो वर्कर है वो धीरे धीरे बढ़ते रह रहा है, क्योंकि अगर वो बढ़ रहा है तो कहीं ना कहीं वैकेंसी और ड्रॉप करेगा, ठीक है। अब जो भाई कर्मचारी आएंगे वो काम करेंगे, वो आप क्या कर रहे हो, पैसा देके, कुछ पैसा देके काम करवा रहे हो, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे हटा दे रहे हो काम होने के बाद, तो वो नहीं होना चाहिए। फिर पूछा गया विगत पांच वर्षों में जो भी रिक्तियां हैं उसके बारे में बताइए, है ना। फिर यहाँ पे रेलवे में ऐसे सभी रिक्तियों को प्राथमिक और आधार पर भरे जाने की योजना क्या है, इन सब के बारे में ब्यौरा वगैरह पूछा गया था। यहाँ पे इंग्लिश सेम चीज लिखा गया है, इसका आंसर दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हो। ये जोन वाइज बताया गया, जोनल रेलवे है, गेजेटेड और नॉन गेजेटेड बात करें, हम लोग को नॉन गेजेटेड से मतलब है, तो नॉन गेजेटेड में आप देख सकते हो इस तरह से आप देख सकते हो। और ये क्या है, ये बात करा गया नॉन गेजेटेड का, और यहाँ पे बात करा गया सेंशन करा गया है सेंशन स्ट्रेंथ में, जिसमें वेकेंट में अगर बात करें, वेकेंट में अगर बात आ जाए गेजेटेड में नॉन गेजेटेड देखोगे तो कुल मिला के आपका आ जाता क्या है तीन लाख बारह हजार। और यही को लेकर पूरा का पूरा यूट्यूब में हड़कंप मचा हुआ अभी तक कि तीन लाख तीन लाख पोस्ट खाली है। लेकिन ये कब का बात है, जैसे मैंने कहा ये बात आप लोग का है तीन दो दो हजार तेईस तक का, है ना। लेकिन उसके बाद जो उन्नीस का बहुत सारे पोस्ट है जिसमें ज्वाइनिंग वगैरह हुआ और ये घटते चला आया, घटते चला आया है। तो बढ़ते अब आगे, अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे बहुत सारा चीज आप आराम से पढ़ लेना। यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे प्रीवियस पिछला पांच साल के दौरान क्षेत्रीय रेल उत्पादन इकाई में लगाए गए संविदा, अब यहाँ पे संविदा के जो मैंने कॉन्ट्रैक्ट पे बेसिस पे कितना मेडिकल जो आपका आपका एम्प्लॉय वगैरह है उसको रिक्रूट करा गया है, अदर कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे कितना वर्कर को रखा गया है। देखो ईयरली देखोगे तो उतना बढ़ा नहीं है, लेकिन बढ़ा जरूर है। सत्रह अठारह में चार हजार के आसपास था, पांच हजार, उन्नीस में आपका ग्यारह हजार कॉन्ट्रैक्ट बेसिस आदमी को रखा गया था। अगर उन्नीस बीस में और कहा जाए अठारह उन्नीस था, उन्नीस बीस में बारह हजार आ गया, लेकिन आप बीस इक्कीस में और बाईस इक्कीस में देख सकते हो चार हजार आठ हजार, मतलब कि धीरे धीरे बढ़ाइए कुछ ना कुछ। और यहाँ पे और डिटेल आपको देखने को मिलेगा, इन सब के बारे में आप आराम से पढ़ लीजिएगा, मैं pdf आपको दे दूंगा। जोन वाइज जो लास्ट फाइव ईयर में ग्रुप सी में अलग अलग रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स में भी लिया गया है, उसके कितना रखा।
मतलब रिक्रूटमेंट हुआ है। बढ़ते आगे, थर्ड क्वेश्चन और एक आया है, ये किसके द्वारा है? श्री नीरज शेखर के द्वारा पूछा गया था। फिर से रेलवे मंत्रालय से क्वेश्चन पूछा गया था क्या कि भाई इकतीस जनवरी इकतीस जनवरी 2023 की स्थिति के अनुसार रेलवे में रिक्त पदों जोन वाइज मंडल का ब्यौरा दीजिए और 2022 के दौरान 2023 के आज तक की तारीख के विज्ञापन की गई रिक्तियों की, यानी यहाँ पे अब पूछा गया, चलो इतना पता चल गया कि 2022 के दौरान और, और 2023 के दौरान आज तक विज्ञापन की गई सारे रिक्तियों की संख्या दी, मतलब कौन कौन सा पोस्ट में रिक्रूटमेंट हुआ है। जैसे बोलती है ना कि हम लोग रिक्रूटमेंट करे जा रहे हैं लास्ट फाइव ईयर से, लेकिन एक्चुअल में 2019 का ही है, बाकी में तो रिक्रूटमेंट हुआ ही नहीं। तो उसके बारे में डिटेल पूछा गया, अगर किए हो तो बताओ मेरे को। अब उसका आंसर यहाँ पे दिया गया है कि रिक्ति इतना खाली है, इतना इतना अलग जोन बेस में खाली है। और अब बारी आता सबसे लेटेस्ट का। लेटेस्ट जो पूछा गया था ये क्वेश्चन, ये किनके द्वारा पूछा गया था? आंसर दिया गया था श्री सुशील कुमार मोदी। अब ये सुशील कुमार मोदी कौन है? आप देख सकते हो Sushil Kumar Modi member of parliament है राज्यसभा में, है ना, भारतीय जनता पार्टी के तरफ से। ये प-, इससे पहले अगर बात करा जाए तो देख सकते हो डिप्टी चीफ मिनिस्टर भी रहे थे बिहार के और फाइनेंस मिनिस्टर भी रहे थे 2005 से लेकर 13 तक और 17 से लेकर 20 तक। अच्छा, फिलहाल अगर बात करें ये कब का न्यूज है, ये आप लोग का है 4/8/2023 का, यानी इससे लेकर इससे अपडेट, इसकी रिसेंट कोई अपडेट नहीं है, ये सबसे लास्ट अपडेट है वैकेंसी को लेकर, कितना खाली है पोस्ट उसको लेकर, जिसमें यहाँ पे कहा गया group C post including level one. Level one में किसको रखा जाता? लेवल वन में रखा जाता ग्रुप डी के पोस्ट को, है ना, ग्रुप डी के पोस्ट को रखा जाता है, कुछ NTPC का पोस्ट को भी यहाँ पे रखा जाता है। लेवल वन किसको कहते हैं? जो एंट्री लेवल का होता है उसको रखा गया। चलिए, तो उन सबको मिला के अगर आप अब देखते हो तो कितना पोस्ट खाली है टोटल? दो लाख अड़तालीस हजार। तो एक्चुअल में आपका इतना खाली है, जो साढ़े तीन लाख से बताया जा रहा उसमें देखो क्या था कि कुछ पोस्ट में जो ग्रुप डी का हुआ था, NTPC का हुआ था, कुछ का रिक्रूटमेंट पहले हो गया था, कुछ का अगर जैसे मान लो पूरा अगर बात करें डेढ़ लाख के आसपास वैकेंसी जो आया था, जिसमें लगभग साठ सत्तर हजार का हो चुका था रिक्रूटमेंट, उन लोग ज्वाइनिंग ले भी लिया था, काम कर रहा है या कोई ट्रेनिंग करा था, कुछ का बाकी था, कुछ का बाकी कितना था, लगभग बाकी था साठ से लेकर सत्तर हजार का पोस्ट खाली था। वो धीरे धीरे फिल होते गया और आज के टाइम पे 99% तक फिलअप हो चुका, कुछ का बाकी है। तो देख सकते हो घट के कितना हो गया, दो लाख अड़तालीस हजार, यानी आप बोल सकते हो कि ढाई लाख के आसपास एक्चुअल में अभी वैकेंट है। ग्रुप सी का बात करते हैं, ग्रुप ए बी का तो छोड़ दो क्योंकि ग्रुप ए बी आप लोग से मतलब नहीं है, क्योंकि ये गेजेटेड पोस्ट होता है, ठीक है, या, या तो ये सिविल सर्विस के द्वारा भरा जाता है, है ना, या फिर ये भरा जाता है आईएएस के थ्रू, या फिर ये प्रमोशन के थ्रू फिलअप करा जाता है। आपको मतलब है ग्रुप सी, क्योंकि यहीं पे आपका देखने को मिलता है Rrb JE भी देखने को मिलता है, NTPC भी देखने को मिलता है, एएलपी आपका एंड टेक्नीशियन भी देखने को मिलता है, ग्रुप डी भी देखने को मिलता है, एंड साथ ही साथ आपका सीनियर सेक्शन इंजीनियर भी और सीडीएमए वगैरह भी देखने को मिलता है। चलिए, तो ये हो गया। अब, अब बारी आता, ठीक है सर इतना चीज है, अब आ रहा था सर जी रिक्रूटमेंट जो है ये तो आपने डाटा वगैरह बता दिया, रिक्रूटमेंट प्रोसेस स्टार्ट होगा उसका क्या चांस है, उसका कोई अपडेट है क्या? तो जैसे मैंने शुरू शुरुआत में ही बताया था, फिर से मैं आपको बता देता हूं कि एलपी टेक्नीशियन का जस्ट आया है, आप सभी को ये अपडेट पता ही होगा, 11/12/2023 का बात है, यानी देख सकते हो ये दिसंबर का न्यूज है, 11 दिसंबर 2023 का। क्या आया था इनके बताया गया था, ये देख सकते हो general manager on all India railway का यूनिट को भेजा गया था। और ये रिगार्डिंग क्या था, regarding classification sorry clarification regarding minimum prescribe education qualification for direct recruitment to the post of assistant loco pilot in level two। यानी ये बोल रहा है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, डायरेक्ट मतलब कि जो रिक्रूटमेंट होता है, ये प्रमोशन को कोई नहीं है और ना ही कोई देख सकते हो कि भाई साहब मेरा जो रेलवे डिपार्टमेंट है वहां का एग्जाम है, ये पूरा रिक्रूट करेगी। उसके रिगार्डिंग जो है आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या चेंज करा गया, किसको लेकर चेंज करा गया है, एलपी टेक्नीशियन को लेकर, एलपी टेक्नीशियन को लेकर। ये हर एक जोनल को भेजा गया था, आप देख सकते हो general secretary general the general secretary अलग अलग रेल रेलवे भवन न्यू दिल्ली को भेजा गया था। फिर यहाँ पे अलग अलग देख सकते हो सबको जनरल सेक्रेटरी भेजा गया, सबको। आप यहाँ पे कई सारा नाम है। क्या करा गया, करा ये गया था कि सिंपल आपका मिनिमम जो क्वालिफिकेशन होना चाहिए वो मेट्रिकुलेशन होना चाहिए, प्लस साथ ही साथ यानी टेंथ के प्लस प्लस आपका होना चाहिए आईटीआई, आईटीआई होना चाहिए। अब आईटीआई जो हो रहेगा या फिर टेंथ होना चाहिए और टेंथ के साथ आप लोगों को क्या होना चाहिए, डिप्लोमा होना चाहिए, तब भी आप अप्लाई कर सकते हो। या फिर आप लोग का टेंथ होना चाहिए और प्लस क्या होना चाहिए, आप लोग का बीटेक होना चाहिए या फिर आपका बीई होना चाहिए। और इसमें और एक चीज मेंशन करा गया है कि पहले क्या था, आईटीआई से अगर आप किए हो तो फॉर्म कर सकते हो, फिलअप कर सकते हो किसी भी पोस्ट में। अब ऐसा नहीं करा गया, करा ये गया कि अगर आपका फिटर है आईटीआई से किए हो तो फिटर में अप्लाई कर सकते हो, अगर इलेक्ट्रिशियन में है तो इलेक्ट्रिशियन में अप्लाई कर सकते हो। अगर अगर आप किए हो जैसे कोई भी इंस्ट्रूमेंट मशीन है या फिर मिल राइट है या फिर मेंटेनेंस मशीन है या फिर आपका मैकेनिक्स है, इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, मैकेनिक हो गया, वायरमैन हो गया, ट्रक मशीन हो गया, इन सबको लेकर इन सबको लेकर निकाला गया। और ये कब निकलता है, जब वैकेंसी आने वाला है, वैकेंसी को आने से पहले ये करा जाता है कि क्वालिफिकेशन। अब हम लोग इस बेसिस पे जो है आप लोग का रिक्रूटमेंट लेंगे ताकि जब निकल जाए तब कोई बच्चा जो है वो राइट ना कर दे या किसी तरह का धरना ना दे दे, है ना, कि भाई ये क्यों करा गया, ये पहले ही वो इन्फॉर्म कर देती है। याद करो 2019 में भी ये चीज किया गया था, है ना। तो ये तो समझ गए। और अगर बात करा जाए भर्ती का प्रक्रिया, तो इंटरनल रेलवे मंत्रालय में इसका प्रक्रिया जो है स्टार्ट हो चुका है, तो एलपी का तो हो चुका है। मैंने ग्रुप डी का बताया था, करेक्शन लिस्ट आया था, करेक्शन करा गया था ग्रुप डी को लेकर लेकर न्यू वैकेंसी को लेकर, उसका चल रहा है। NTPC में चल रहा है। आरपीएफ में मैंने बताया कि उसमें भी शॉर्ट नोटिस निकाला गया, कमेटी का गठन हुआ गठन हुआ कि भाई आरआरबी एग्जाम लेगी लेकिन बाकी चीजें जो है वो आरआरबी की कमेटी करेगी, राइट। चलिए ये सभी चीजें हैं। अच्छा आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ये चीज आया है। अब देखो यहां तक ये न्यूज है। अब ये सभी न्यूज के बाद अगर बात करा जाए कि क्यों मैं बोल रहा हूं कि जनवरी के आसपास देखने को मिलेगा, अगर आप याद करोगे 2019 का एग्जाम, जो हुआ था, सभी एग्जाम आया था, जेई का आया था, या बात करेंगे ग्रुप डी वगैरह का आया था, तो याद करो एप्लीकेशन जो फॉर्म फिलअप स्टार्ट हुआ था वो होता 2 जनवरी से और लास्ट कब तक था, 7 फरवरी तक। यानी कि इस बार भी इलेक्शन है। अच्छा, इलेक्शन कब है वही आप जानो। अगर आप इलेक्शन देखोगे तो यहाँ पे देखोगे आपको नजर आ रहा होगा, अगर आप यहाँ ध्यान दोगे तो क्या, general election are expected to be held in the in India between April to May 2024 to elect the member of eighteenth Lok Sabha. ये आपका 18वां लोकसभा का इलेक्शन होने वाला है इंडिया में, अप्रैल से लेकर मई के बीच में होने वाला है। हिंदी में वही चीज है, अगला भारतीय आम चुनाव मई 2024 या इससे पहले 18वीं लोकसभा के सदस्य का चुनाव करने के निर्धारित है। वर्तमान भारतीय भारतीय जनता पार्टी के नरेंद्र मोदी है, फिलहाल अभी है, समझ गए। अच्छा, ये है आप लोग का अगला भारतीय आम चुनाव, यानी कि आप लोग का कब होना है, अप्रैल को या मई को। तो यानी कि अगर देखो ऐसा तो होगा नहीं कि इलेक्शन के बाद आएगा, तो यानी कि कहीं ना कहीं इससे पहले आएगा। तो बचा क्या आपका, या तो जैन या फेब, क्योंकि मार्च अप्रैल, मार्च चलो ले लो फिर भी इसमें, तो या तो आप लोग का वैकेंसी, जहां तक अगर मैं प्रीवियस का बात करता हूं और जैसा न्यूज आ रहा है, आप बोलेंगे सर आप जो यहाँ पे बोल रहे हैं, अब एक काम करते हैं डायरेक्ट मैं आ जाता हूं पेज में, फर्स्ट पेज में, बोले सर आपने जो यहाँ कहा है, जो कहा है जनवरी फरवरी में, बस आप क्या प्रीवियस का जो हुआ है रिक्रूटमेंट उसी के बेसिस पे बोलो या फिर कोई न्यूज भी है। देखो मैंने बहुत सारे से बात करा जो रेलवे जेई में काम कर रहे हैं, रेलवे सीनियर सेक्शन इंजीनियर में काम कर रहे हैं, डिविजनल इंजीनियर में काम कर रहे हैं, अलग अलग डिपार्टमेंट पे, उनका ये न्यूज है कि सर वैकेंसी जो है वो जनवरी के आसपास देखने को मिलेगा, एक मंथ के आसपास देखने को मिलेगा, अब से लेकर एक मंथ। तो अभी आप देखो दिसंबर आप लोग का चल रहा है, तो दिसंबर से आप देख सकते हो कि आपका 20 दिसंबर के आसपास हो गया है ना, तो आप देख सकते हो कि 20 जनवरी यानी कि जनवरी में बोला गया एक मंथ के आसपास वैकेंसी देखने को मिलेगा। तो ये एक आशंका है। लेकिन और एक न्यूज है कि वैकेंसी कहीं ना कहीं देखने को मिलेगा, अगर तो देखने को मिलेगा या तो जनवरी में, अगर नहीं आया वर्स्ट से वर्स्ट कंडीशन में फरवरी या मार्च में आएगा ही आएगा। अगर यह भी कहा जा रहा है कि अगर ऐसा नहीं हुआ, मान लो ऐसा तो होना नहीं है क्योंकि बहुत सारा प्रक्रिया चल रहा है, अगर नहीं हुआ तो मैं आपको यह भी बता दूंगा कि अगर मार्च तक नहीं आया तो फिर आप भूल जाओ, फिर आप भूल जाओ, क्योंकि इसके बाद इलेक्शन स्टार्ट हो जाएगा और कोई अगर सोच रहा कि जून में आएगा, जुलाई में आएगा, अगस्त में आएगा, तो फिर आप भूल जाओ, वैकेंसी नहीं आएगा। यानी जो भी चल रहा है वो एक तरह से बस दिखावे के लिए गवर्नमेंट कर रही है, लेकिन ऐसा है नहीं जहां तक लग रहा है, क्योंकि जरूरत है आपका रेलवे में जो है लोकसभा में क्वेश्चन वगैरह उठाया गया है, आंसर दिया गया है, रिक्रूटमेंट का प्रोसेस स्टार्ट करा गया है, सभी तरह का प्रोसेस हो रहा है। तो इन सबको अगर माने, इतना अगर फेक नहीं कर रही है रेलवे, क्योंकि उसका कोई भरोसा नहीं है भाई, है ना, क्योंकि इलेक्शन के लिए कुछ भी कर सकती है, फेक भी कर सकती है, लेकिन जहां तक उम्मीद है कि आप लोग का वैकेंसी जो है देखने को मिलेगा, अगर बहुत ज्यादा चांस है, बहुत ज्यादा चांस है कि जैन फेब में देखने को मिलेगा। अच्छा, और एक चीज मैं न्यूज आपको बताना भूल गया, उन लोग का ये भी कहना है कि सर मैंने पूछा था कि अच्छा ये रिक्रूटमेंट वगैरह चलेगा कब तक, तो उनका ये बोलना था कि देखिए एट मंथ के आसपास जो है ना ये पूरा एग्जाम को लेने का टारगेट रखी है। ये न्यूज आ रहा है, जो न्यूज आ रहा है देखो ये सही कितना गलत कितना है ये आप लोग भी डिसाइड कर सकते हो, जैसे मुझे पता चला, क्योंकि देखो आप लोग को उतना इंटरनल सोर्सेस नहीं है, मेरा सोर्स है उस सोर्स का मैं यूज कर रहा हूँ, अनअकैडमी हम लोग का टीम है उसका मैं यूज कर रहा हूँ, टेक टीम का यूज कर रहा हूँ, अपना टीम का यूज कर रहा हूँ, उन सभी से मेरा जितना रिसोर्स है उन सबके जो भी न्यूज आ रहा है मैं आपके पास बता दे रहा हूँ। अब ये कितना सही होगा कितना गलत होगा वो आप, आप तक मैं छोड़ता हूं या रेलवे तक छोड़ता हूं, लेकिन जो न्यूज आ रहा है वो मैं आप बताना मेरा फर्ज है कि ये बताया जा रहा है कि एट मंथ तक जो है सारे एग्जाम लेने का टारगेट है, फर्स्ट सीबीटी तक कम से कम उतना तक एग्जाम वो ले लेगी। क्यों? अगर आप देखोगे प्रीवियस का भी तो पैटर्न जो बताया जा रहा है उसके अकॉर्डिंग कहा जाए, जैसे पहले कहा गया एक मंथ के आसपास आने वाला है, तो कहीं ना कहीं उन्नीस का देख रहे हैं तो बात सही है। अच्छा, अगर आप देखते हो कि सर एग्जाम कब स्टार्ट हुआ था, तो दो हज़ार उन्नीस का अगर बात करा जाए तो जेई का ही एग्जाम ले लेते हैं, मई में आपको एग्जाम वो स्टार्ट हुआ था, खत्म कब हो गया था, मई स्टार्ट हुआ था, जून तक खत्म हो गया था, जून तक आप लोग का खत्म हो गया था, राइट। रिजल्ट भी आ गया था आपका अगस्त का, तो ध्यान अगर दोगे तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, एक दो तीन चार पाँच छः, तो इसीलिए कहा गया है कि एट मंथ के आसपास जो है वो एग्जाम करवा देगी, क्योंकि अगस्त तक जाओ, जुलाई सितंबर अगस्त जाओगे तो एट आपका हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा जहां तक कि अगर ये सब सही है, जो क्वेश्चन वगैरह पूछा जा रहा है, जो रिक्रूटमेंट का प्रोसेस चल रहा है, ये अगर सब चीज सही है, हर एक चीज फेक नहीं कर रही है गवर्नमेंट, तो यानी कि मुझे बहुत उम्मीद है निन्यानवे परसेंट कि जैन तक आप लोगों को देखने को मिलेगा वैकेंसी, है ना। किसी का भी वैकेंसी हो स्टार्ट हो जाएगा रिक्रूटमेंट, चाहे एलपी का पहले गिरे या जेई का गिरे या सीनियर सेक्शन इंजीनियर का एक साथ आएगा या ग्रुप डी का आए या NTPC का किसी का आए, जैन में आप लोग को कहीं ना कहीं देखने को मिलेगा। और रिक्रूटमेंट प्रोसेस अगर बात करा जाए इस तरह का अगर न्यूज सही है तो एट मंथ के आसपास आप लोग का एग्जाम भी ले लिया जाएगा। और अगर ऐसा होता है तो बहुत अच्छी खबर है, आप लोग को प्रिपरेशन करना चाहिए, कंटिन्यू करना चाहिए, क्योंकि कभी भी पढ़ाई करोगे वो लॉस तो कभी नहीं होगा। ऐसा तो है नहीं कि पढ़ लेंगे और अगर नहीं आएगा तो सर मेरा तो घाटा हो गया, तो मेरा बर्बाद हो गया, वो कहीं ना कहीं आपका यूटिलाइजेशन हो ही जाएगा। चलिए, इसके अलावा अगर आप तैयारी कर रहे हो Rrb JE का, तो आप उसका बैच चल रहा है, अभी कंप्लीट बैच चल रहा है, जिसमें आप लोग का अभी ट्वेंटी परसेंट तक का ऑफ चल रहा है दिसंबर लास्ट तक। एक जनवरी के बाद ये खत्म हो जाएगा, तो ये ट्वेंटी परसेंट ऑफ चल रहा है। आप STUDY UT EDUCATION को ऐप को डाउनलोड करके आप देख सकते हो, कई सारा आपको कोर्स मिल जाएगा, Rrb JE का, सीनियर सेक्शन इंजीनियर का, एसएससी जेई का भी आपको मिल जाएगा। ये दोनों में अभी ट्वेंटी परसेंट का ऑफ चल रहा है, ध्यान रखना। और आर एसएससी जेई का भी जो आप लोग का एग्जाम डेट है बहुत जल्द होने वाला, मई जून में आप लोग का एग्जाम हो जाएगा फर्स्ट सीबीटी का। और कोई अगर दिक्कत है, कोई डाउट है, तो आप इस नंबर में कॉन्टैक्ट कर सकते हो, व्हाट्सअप करना, ट्राई टू व्हाट्सअप फर्स्ट। आप क्वेश्चन जो भी है, चाहे आपका वैकेंसी को लेकर या कोई कोर्स को लेकर पूछना, तो व्हाट्सअप के थ्रू आप इससे रिलेटेड सारे डाउट को पूछ सकते हो। और इसका pdf के लिए जैसे मैंने कहा Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। और हाँ, कई सारा जो आप लोग का है रेलवे से रिक्रूटमेंट, अगर, अगर आपको कोर्स चाहिए या फिर कई सारा कंटेंट चाहिए, क्वेश्चन वगैरह चाहिए, उन सभी कंटेंट के लिए आप इसे आपको डाउनलोड कर सकते हो। कई सारा आपको कंटेंट आगे चलकर भी देखने को मिलेगा, डेडिकेटेड रहेगा railway group D, NTPC, RRB JE, senior section engineer, इस सबसे रिलेटेड, राइट। तो चलिए डियर स्टूडेंट, मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। अगर मैं बहुत मेहनत से लाया हूँ, बहुत चीज़ों को मैं वहाँ पे कल, एक एक चीज़ को मैं जो भी लास्ट आपका आठ महीना में हुआ है, दस महीना में हुआ है, एक साल में हुआ, सबको मैं एकदम ढूंढ ढूंढ के हर एक चीज़ को कलेक्ट कर रहा हूँ। और जो भी मैं लाया हूँ आप देख सकते हो ऑथेंटिक न्यूज़ है, कोई भी चीज़ पेपर कटिंग का मैं नहीं लिया हूँ, ना मैं टेलीग्राम का कोई लिया हूँ न्यूज़, और ना ही मैं कोई भी आप लोग का अदर जगह से लिया हूँ। जो लिया हूँ ऑथेंटिक और ओरिजिनल अपडेट लिया हूँ। तो इस तरह का अगर कंटेंट पसंद आ रहा है तो आपका काम बनता है इसको शेयर करना, लाइक करना और कमेंट अच्छा अच्छा करना, ताकि मुझे मोटिवेशन मिले। इसी तरह का आपको जो भी अपडेट रहेगा मैं आपको बताते रहूंगा, ताकि आप लोग सही डायरेक्शन में प्रिपरेशन करें और सही न्यूज आप लोग को मिले। और जब भी कोई और अपडेट आएगा इसके रिगार्डिंग, रेलवे रिक्रूटमेंट के रिगार्डिंग, मैं आप लोग के सामने जरूर आऊंगा और आप लोग को बताऊंगा। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। और अगर फर्स्ट टाइम विजिट किए चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह का कोई कंटेंट आपसे छूटे ना। Thank you so much dear student.